नमस्कार, आप देख रहे हैं wild India news और मैं हूं सुमित जुनेजा। आज सुबह मुकुंदरा हिल्स में T110 बाघ को सॉफ्ट एंक्लोजर से बाहर जंगल में छोड़ दिया गया है। हम आपको बता देना चाहते हैं, T110 पूर्व में रणथंभौर बाघ संरक्षण क्षेत्र में था। वहां से पिछले 3 नवंबर को उसको ट्रैंकुलाइज कर मुकुंदरा हिल्स के टाइगर रिजर्व में रिलोकेट किया गया। उसके बाद में उस बाघ को वहां पर सर्वप्रथम एक सॉफ्ट एंक्लोजर में रखा गया, जिसको कि आज जंगल की शान बनाने के लिए सॉफ्ट एंक्लोजर से रिलीज कर दिया गया है। हम आपको एक विशेष बात बताना चाहते हैं, T110 से पहले मुकुंदरा टाइगर रिजर्व में MT4 मादा बागिन पहले से यहाँ पर है, जिसका अब जोड़ा जाकर बन चुका है और उम्मीद की जा रही है कि बाघों के कुनबे को बढ़ाने में अब जो मदद मिलेगी वह एक अपने आप में एक बहुत जबरदस्त मिसाल होगी। जैसा कि बाघ T110 को 3 नवंबर को जो है रणथंभौर से जब ट्रैंकुलाइज किया जा रहा था, उसमें विभाग के सामने जो आई हुई जो मुश्किलें थी, जिसमें कि उसको 20 मीटर से जब उसको ट्रैंकुलाइज किया गया तो बाघ जो है जैसे ही ट्रैंकुलाइज का डाटा उसमें लगा तो डाटा लगते ही वह नाले को क्रॉस करके पहाड़ी पर चढ़ गया और उसको बहुत ही सुरक्षित तरीके से उसको लाया गया। वह दिन में उसको जो है सॉफ्ट एनक्लोजर में मुकुंदरा में जाकर रिलीज कर दिया गया। बाघ को ट्रैंकुलाइज करने के लिए वन विभाग की टीम काफी पहले से मुस्तैद थी और कार्य कर रही थी, जो कि 3 नवंबर को जाकर उनका जो है मिशन जो है वह पूरा हुआ। अब इस दिशा में जबकि हाड़ौती के अंदर पहले से ही अब T110 को लेकर 4 बाघ हो चुके हैं, तो हमारा मानना है कि बाघ संरक्षण क्षेत्र में व टाइगर टूरिज्म के लिए, Wildlife टूरिज्म के लिए यह एक अपने आप में एक अच्छी मिसाल होगी।